हेलो दोस्तो दोस्तो आज हम बात करेंगे कैन्व रुबैको एमर्जिंग इक्विटीस फंड के बारे में यह एक लार्ज अन्मिट केप केटिगरी का फंड है यानि कि यह एक से लेकर टॉप 200 कंपनी में अपना पैसा मेजर लिए इन्वेस्ट कर रहा है और पिछले 5 सालों क कि अगर हम बात करते हैं इस फंड ने काफी सही रिटन दिया अगर हम इस पर्टिकुलर केटिगरी में देखते हैं तो आएए देख लेते हैं इस फंड की डिटेल्स क्या है और इसने मेजर अपना पैसा कहां लगाया और कैसी रिटन दी है दोस्तो यह एक लार्ज साइज अभी इस फंड का और अगर हम इसमें बात करते हैं ऐसे टेल्स की तो लार्ज केप कंपनीज में यह 52% के आसपास वहीं मिडी केप कंपनी में 40% के आसपास और स्माल केप कंपनी में 6% के आसपास पैसा लगा रहा है अब देख लेते हैं इसमें इसका expense ratio इसका expense ratio minimum 1000 रुपे से आप इसमें SIP शुरू कर सकते हैं और अगर आपको one time ये लमसम पैसा डालना है तो आपको कम से कम 5000 रुपे इसमें डालने बढ़ेंगे risk पे बात करें तो ये एक moderately high risk category का fund है तो अगर आप इसमें fall करते हैं तो ही आप इसमें invest करें अगर अब इसमें हम बात करते हैं exit load की तो अगर आप अपना डाला हुआ पैसा एक साल के अंदर निकाल लेते हैं तो आपको 1% exit load देना होगा और अगर उसके बाद कुछ भी निकालते हैं तो कुछ आपको exit load नहीं देना है अब आईए देख लेते हैं इस fund ने किन companies में और किन sectors में ज़्यादा पैसा लगाया हुए अब अगर हम इसमें sectors पे बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा पैसा इसने banking sector में 21% फिर finance sector में भी 13% software में भी 13% के आसपस वहीं pharma और consumer non durable में 7% के आसपस पैसे लगाये हुए है तो major आगर हम देखेंगे ये top 5 companies में इसने 60-70% के allocation किया हुआ है अब आईए देख लेते हैं इसने majorly किन companies में पैसा लगाया है अब हम top 10 companies की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा पैसा इसने SDFC bank में उसके बाद ICIC bank में उसके बाद Infosys में 4.5% वहीं Reliance में भी 4% Bajaj Finance में 4% के आसपस वहीं Axis bank में 3.5% Voltas में IGL चोला मंडलम और Minda Industries में 2% के आसपस पैसा इसने लगाया हुए तो जैसे कि हम देख सकते हैं कि ये सारी companies अपनी field में अच्छा perform कर रही है ये भी एक reason है कि ये fund अच्छा perform कर रहा है अब आईए देख लेते हैं अगर आपने 10,000 रुपे की one time investment की होती तो इस fund ने कैसा है उसमें return बना के दिया है तो अगर आपने 10,000 रुपे की investment की होती एक साल पहले तो वो आपकी investment 13,000 रुपे के आसपास हो गई होती वहीं 2 साल में 14,000 के आसपास और 3 साल में 13,000 के आसपास अगर आपने 5 साल पहले 10,000 रुपे लगा दिये होते तो वो आपका amount 21,000 रुपे से उपर चला गया है यानि कि 5 साल में इस fund ने आपकी जो लागत है वो double कर दिये और अगर आपने 2013 में इसकी inception में ही 10,000 रुपे लगा दिये होते तो वो आपका amount 48,000 रुपे से भी जादा हो गया यानि कि लगबग आपका पैसा इस fund ने 5 गुना कर दिया है जो कि एक बहुत अच्छी return मानी जा सकती है अब आई ये देख लेते हैं अगर आपने SIP कराई होती इस fund में तो कैसा return मिला होता अब अगर हम SIP पर बात करें तो अगर आपने 1000 रुपे से SIP शुरू कराई होती एक साल में वो 12,000 रुपे आपके लगबग 16,000 रुपे हो गए होते है वहीं 2 सालों में 24,000 रुपे आपके 32,000 रुपे हो गए है और 3 सालों में 36,000 रुपे आपके 50,000 रुपे के आसपास चले गए है वहीं 5 सालों में 60,000 की लागत पे आपको 93,000 के ऊपर की रिक्मम दिख रही है तो इस fund ने काफी regularly काफी consistently अच्छा return दिया है और अगर आप थोड़ा risk ले सकते हैं तो आप इस fund में पैसा लगा सकते हैं मेरी तरफ से इस fund पे आज इतना ही अगर आपको किसी और fund की ऐसी जानकारी चाहिए तो मुझे comment box में ज़रूर बताएं और हाँ मेरा चैनल सब्सक्राइब करना आप लोग ना भूलें धन्यवाद